हेलो मित्रों, जय माता दी। मित्रों, कुम्भ राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि तीन, चार और पाँच मार्च ये तीन दिनों में आपको विशेष रूप से अपने परिवार वालों के सदस्य से थोड़ा सा सावधान होकर रहने की ज़रूरत रहेंगे, क्योंकि आपके जो विश्वासघाती हैं, जो कि आपके घर परिवार में रह रहे हैं, उन सबों से आपको बचकर रहने की ज़रूरत है। आपको बताएंगे इन तीन दिनों के महाराशिफल के बारे में। आपको बताएंगे आपको इन तीन दिनों में कौन से क्षेत्रों में कार्य करने से ज़्यादा सफलता, आपके मान सम्मान स्कृति में वृद्धि हो सकेंगे और आप जिस भी क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं उन सबों में आप बेहतर प्रदर्शन कर सकोगे। इसके लिए आप क्या करें क्या ना करें तथा कौन से क्षेत्रों में आपको सावधान रहने की ज़रूरत रहेंगे आपको बताएंगे। अगर आपकी भी राशि कुम्भ है तो आपसे विनती है कि अगर आपके पास समय है तो आप इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि इस वीडियो में बताई जाने वाली जानकारी आपके लिए और आपके परिवार के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाली है, क्योंकि कुछ लोग आपके ही परिवार से हैं जो कि आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से, वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। मित्रों, कुम्भ राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि सबसे पहले तो मार्च का महीना प्रारंभ होते ही आपको आपके जीवन में कई बड़े सकारात्मक परिणामों की प्राप्ति हो चुकी है और आपको बताना चाहेंगे कि विशेष रूप से मार्च के महीने में आपके ऊपर माँ संतोषी की कृपा रहेंगे और माता संतोषी आप पर काफ़ी प्रसन्न रहेंगे, जिनसे कि आपको आपके कार्यों में सफलता प्राप्त होंगे। परंतु इसके बावजूद आपको विशेष रूप से कुछ कार्यों को करते समय और कुछ लोगों से सावधान रहने की ज़रूरत है। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि अगर आप नौकरी पेशा वाले हैं तो नौकरी के क्षेत्र में चल रहे प्रयास सफल होंगे, व्यापारी वर्ग को लाभ की प्राप्ति होंगे और आपको अपने घर में खुशी का माहौल भी बनता हुआ देखने को मिलेंगे तथा आपको आपके जीवन साथी की तरफ से कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है और आने वाले समय आपके लिए काफ़ी खुशियों की सौगात लेकर आएगा। परंतु आपको बताना चाहेंगे कि आपके कुछ ऐसे सगे संबंधी हैं, कुछ ऐसे रिश्तेदार हैं जो कि आपको हमेशा नीचा दिखाने का या फिर आपको बदनाम करने का साजिश करते रहते हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि इन तीन दिनों में आप उनसे सतर्क रहें। इसके साथ साथ आपके व्यापार अच्छी चलेंगी, आपकी आय और नौकरी में पदोन्नति मिलने के प्रबल योग बन रहे हैं और आप अपने बिजनेस व्यापार में दोबारा दुगना मुनाफा कर सकोगे। दाम्पत्य जीवन के लिए आज का समय काफ़ी अच्छा है। आपके प्रेम जीवन में सुख शांति बनी रहेंगे। आपको दैनिक जीवन में नई नई खुशियां मिलेंगी। परिवार में खुशी का माहौल बना रहेगा और निराशा के बादल आपके जीवन से हमेशा के लिए दूर जा रहे हैं। सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे कि माँ संतोषी की पूजा आराधना, आप उनकी पूजा उपासना जरूर करें और आपके आने वाली राह में बाधाएं माँ संतोषी दूर कर सकेंगे। आपके शुभ समय की शुरुआत हो चुकी हैं। आप किसी ऐसे स्थान की यात्रा कर सकते हैं जहां इससे पहले आप कहीं नहीं गए। मित्रों, आपको पिछले कुछ समय से जीवन साथी के साथ यदि कोई तनाव की स्थितियां उत्पन्न हुई हैं तो उस तनाव खत्म करने के लिए आप प्रयास कर सकते हैं। आपको सफलता जरूर मिलेंगे। यदि आप ध्यान दें, आपको तनाव की स्थितियां कुछ ज़्यादा ही हो रही हैं तो आपको सावधान रहने की ज़रूरत है। आपको अपने भविष्य और व्यापार को लेकर सारी चिंताओं से मुक्ति मिलेंगी। आपके जीवन में कई सारे बदलाव हो रहे हैं। व्यापार रोजगार में समय समय पर निर्णय लेने पर लाभ होंगे। कम समय में अधिक लाभ अर्जित करने की चेष्टा आप अपने दिल में और दिमाग में ला सकते हैं। माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपके कामकाज में की गई मेहनतों का आपको सफलता प्रदान होंगे। कामकाज में आपका अधिक मन लगेगा। कार्यस्थल में आपको बड़े अधिकारियों का पूरा सपोर्ट मिलेगा। प्रॉपर्टी के कार्यों में आपको सफलता हासिल होंगे और घर परिवार के लोगों के बीच आपसे सहयोग बने रहेंगे। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि इस समय आपका प्रेम जीवन में काफ़ी खुशहाली पूर्वक व्यतीत होने वाला है। आमदनी के अच्छे स्रोत हासिल होंगे। व्यापार में आपको कोई समझौता मिल सकता है। आप जितना ज़्यादा प्रयास करेंगे काम उतने ही बेहतर और आसान तरीके से होने वाली हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आपको कुछ लोगों से विशेष प्रकार के अपने बचाव करने के स्थितियों को बनाए रखने की ज़रूरत रहेंगे। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आप कोई नया वाहन खरीदने का मन बना सकते हैं और इस विषय में कोई बड़ा डिसीजन भी ले सकते हैं। इसमें आपको सफलता जरूर मिलेंगे। आपके घर में किसी मेहमान के आने के योग बन रहे हैं, जिनसे आपके घर परिवार की माहौल काफ़ी बढ़िया रहेगा। पारिवारिक मसले पर आपको अचानक कहीं लंबी दूरी की यात्रा करनी पड़ सकती है। यात्राएं आपकी लाभकारी रहेंगे।
सुख सौभाग्य में बढ़ोतरी होंगे और आपको सफलता हासिल होंगे। संपत्ति के मामलों में आपको लाभ मिल सकेंगे। एक नए सौदे को अंतिम रूप आप दे सकोगे। भविष्य में आप अत्यधिक लाभ अर्जित कर सकोगे। पैसों से संबंधित कोई उलझा हुआ मामला भी आप आसानी से हल कर सकते हैं। आपको आपकी मेहनत का पूरा पूरा लाभ मिलेगा। प्रॉपर्टी से आपको अनेक प्रकार के फायदे होंगे। आप अपने विरोधियों पर भारी रहेंगे। इसके साथ साथ आपके दिनचर्या में, आपके रोजगार में, आपके दैनिक जीवन में जिस भी प्रकार की समस्याएं हैं उन सबों से आपको छुटकारा मिलने वाले हैं। पैसों से जुड़ी आर्थिक तंगियां दूर होंगे। राजनीतिक के क्षेत्र से जुड़े लोगों को काफ़ी समय अच्छा रहेगा। समाज में नए लोगों से परिचय होंगे। बेरोजगारों को रोजगार मिल सकेंगे और जो लोग लंबे समय से काफ़ी बेरोजगारी के चक्कर में ग्रसित थे उनको अच्छी नौकरी मिलने की संभावना है। अगर आप व्यापार में निवेश कर रहे हैं तो आपको बेहद ही लाभकारी शुभ फल की प्राप्ति होंगे। नौकरी करने वालों को कोई बड़ा पद जरूर मिलेंगे। घर में बड़े भाई का सपोर्ट सबसे अधिक मिलने वाला है, जिससे आपको धन की प्राप्ति होंगे। मित्रों, इस राशि के छात्रों को बेहतर पदोन्नति की प्राप्ति होंगे। आपको सामाजिक मान प्रतिष्ठा मिलेंगे। आप तेजी से प्रगति करते हुए समाज में अपनी अलग पहचान बनाने में कामयाब रहेंगे और आगे चलकर ये बड़ा कदम आपको लाभ दिलाने वाले हैं। आपको अच्छा अवसर प्राप्त होंगे। आपका पूजा पाठ में मन लगेगा तथा आप कुछ नए लोगों के संपर्क में भी आ सकते हैं। इन तीन दिनों में आपको अपने घरेलू परिस्थितियों में सुधार लाने के लिए थोड़े से प्रयास करने हो सकते हैं। आपके भौतिक सुख साधनों में बढ़ोतरी होंगे। बिजनेस के सिलसिले में आपको किसी यात्रा पर जाना पड़ सकता है। कोर्ट कचहरी के कार्यों में अनुकूलता बनी रहेंगे। आपके कुंडली में धन लाभ के योग बन रहे हैं, जिनसे आपके घर परिवार में धन का आगमन होगा। लेन देन और निवेश में आपको किस्मत का सहयोग मिलेंगे। आप जिस महत्वपूर्ण कार्य के लिए मेहनत कर रहे हैं उसमें आपको सफलता मिलेंगे। अपने क्रोध पर नियंत्रण रखने की जरूरत है। जीवन साथी के साथ बाहर घूमने का प्लान बना सकोगे, जिससे दोनों के संबंधों में और मधुरता आएंगे। नए कार्यों में आप अपने जीवन को काफ़ी शुरुआती कर सकोगे। नए शुरुआत में आपको थोड़ी सी ज़्यादा मेहनत करनी होंगे, किंतु आप धीरे धीरे करके सारी परिस्थितियों को समझते हुए अपने कार्य को कर सकोगे। अगर आप व्यापारी वर्ग के जातक हैं तो आपको व्यापार के क्षेत्र में काफ़ी तरक्की मिलने वाली है और कारोबार स्रोत में वृद्धि हो सकेंगे। नए वाहन, नए सुख की प्राप्ति होने के योग हैं। भौतिक सुख साधनों में बढ़ोतरी होंगे। जमीन जायदाद से संबंधित मामलों का आप निपटारा कर सकोगे। आपके धन में बढ़ोतरी होंगी। परिवार के साथ धार्मिक यात्राओं की योजना बना सकते हैं। आपका स्वास्थ्य भी पहले की अपेक्षा काफ़ी बेहतर रहेगा आपको भारी मुनाफे व्यापार में मिल सकेंगे। आप कोई नया कार्य करने के बारे में सोच विचार कर सकते हैं। बिजनेस में सलाह मशवरा से आगे बढ़ने से सब कुछ अच्छा होगा। बिजनेस बढ़ाने के बेहतरीन अवसर मिलेंगे। अनुभवी लोगों से कांटेक्ट हो सकते हैं। आपके लिए समय काफ़ी सुखद रहेंगे और शनिदेव की कृपा से आप अपार सफलताएं पा सकोगे। आपके अधूरे सपने साकार होंगे। प्रणय संबंधों में सुख और लाभ की प्राप्ति होंगे। आपके सभी योजनाएं सफल रहने वाली हैं। आप अपने करियर में आगे बढ़ सकोगे। कार्य क्षेत्र में चल रही बाधाएं दूर होंगी। बौद्धिक चिंतन से आपकी कुछ आकांक्षाएं दूर हो सकती हैं। यह समय आपके लिए काफ़ी शुभ रहेंगे। पदोन्नति मिलने की संभावना दिख रही है। बिजनेसमैन लोगों को अच्छा फायदा मिलेंगे। भाई बहन के रिश्ते भी काफ़ी बेहतर होंगे। आपके व्यवसाय में आपको तरक्की देखने को मिलेंगे तथा अनेक प्रकार की सट्टेबाजी में लाभ हो सकेंगे। आपका दिन बेहतर बने, इसके लिए कमेंट बॉक्स में हरे कृष्ण हर हर महादेव अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां।